हाय, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं एक नेचुरल सी रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर करने फिर से आ गई हूँ। आज एक ऐसी रेमेडी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, एक ऐसा उपाय आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ जो आपके चेहरे को टाइट कर देगा, साथ ही साथ ब्राइट भी करेगा। जब आपका चेहरा टाइट होगा तो अपने आप चमकने लगेगा। आपने देखा होगा कि कभी-कभी आप ध्यान दी होगी कि समय से पहले ही आपका जो चेहरा होता है ना वो ढीला हो जाता है, और कई लोग इतनी ज़्यादा उनकी एज हो जाती फिर भी उनका चेहरा टाइट रहता है, लेकिन आपका जो चेहरा है आपकी वजह से ढीला होता जा रहा है। अभी वो टाइम नहीं आया है कि आपका स्किन टाइट ना है, नहीं रहे, ढीली हो जाए, झुर्रियाँ पड़ जाए, तो उसके लिए आपको ये उपाय करना पड़ेगा, ये रेमेडी लगानी पड़ेगी। चाहे तो मार्केट के प्रोडक्ट भी लगा सकते हो, लेकिन एक बार इसको लगा के जरूर देखना, आपके चेहरे को इतना ज़्यादा टाइट कर देगा कि आपको यकीन नहीं होगा। आपने अक्सर देखा होगा चेहरे को टाइट करने के लिए ज़्यादातर अंडे का यूज करते हैं, लेकिन मेरे कई सब्सक्राइबर हैं जो बोलते हैं दी हम वेजिटेरियन हैं, हम अंडा नहीं खाते, इसकी जगह कुछ और बताइए। तो आज उसकी रेमेडी मैं लेके आई हूँ। वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel, bell button भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि आपको करना क्या है चेहरे को टाइट, ब्राइट और वाइट बनाने के लिए। जी हाँ, तो आइए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको कुछ भी ज़्यादा कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको लेना है एक एलोवेरा जेल। आपको ना कोई बाउल लेना है, ना कोई आपको किसी तरह का कंटेनर लेना है, आपको फिर इस तरह से एलोवेरा जेल लेना है, ठीक है। यहाँ मैंने नेचर नेचर ग्लो का एलोवेरा जेल लिया है, जो एक सेल्समैन मुझे बेच के गया है, <laughs> तो वही एलोवेरा जेल है। मैं लगा के देख रही हूँ कि कैसा है ये। तो ये वही है, आप पतंजलि का भी ले सकते हो, किसी भी ब्रांड का ले सकते हो, घर का भी ले सकते हो। तो इतना ले लिए। जो एलोवेरा जेल होता है वो हमारे स्किन को अंदर से क्लीन करता है। इसमें काफ़ी ज़्यादा ऐसे गुण होते हैं जो हमारी स्किन को वाइट बनाता है, लाइट टाइट बनाता है और एजिंग की समस्या को भी दूर करता है। अगर आप एलोवेरा का यूज रेगुलर कर रहे हो तो आपकी स्किन में कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती, लेकिन अगर आपकी स्किन में प्रॉब्लम होने लगे एलोवेरा तो, तो इसका यूज बिल्कुल भी ना करिएगा और डॉक्टर की सलाह लीजिएगा। इस रेमेडी में पड़ने वाली किसी भी चीज़ से अगर आपको एलर्जी होगी या आपको कोई स्किन प्रॉब्लम है या आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है ना, तो प्लीज़ इसका यूज आप बिल्कुल भी ना करिएगा। और अगर ऐसा कुछ आप पहली बार ट्राई कर रहे हो तो एक पैच टेस्ट करके ज़रूर देखिएगा, तभी यूज करिएगा। जो चीज़ मेरी स्किन पे सूट करती है मैं वो आपको बताती हूँ, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो मेरी स्किन पे सूट कर रही है, मुझे कोई एलर्जी नहीं हो रही है, मुझे कोई हार्म नहीं हो रहा, तो आपको भी ना हो। इसीलिए मैं कहती हूँ कि यूज करने से पहले एक पैच टेस्ट जरूर करके देख लीजिएगा। ओके, तो ये एलोवेरा जेल है, ये मेरा फेस है और यहाँ पे फेस की सफाई हो रही है। <laughs> तो बस आपको इसे हाथ में लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, एक हनी लेनी है, ठीक है, हनी, और इसको अपने हाथ पे डाल लेना। जितना आपने एलोवेरा जेल लेना है लिए, लिया है उसकी क्वांटिटी, उसकी आधी हाफ क्वांटिटी में आपको हनी लेनी इस तरह से। और कुछ नहीं करना है आपको अपने, और कुछ नहीं करना, अपने हथेली पे ही इसको ऐसे करना है और अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लेना है, ठीक है। अपने पूरे फेस पे अप्लाई करने के बाद आपको इससे खूब अच्छे से दो मिनट के लिए मसाज करना है। हुँ? आपको जल्दी से मसाज कर लेना है, क्योंकि अगर आप थोड़ा भी छोड़ दोगे तो ये आपके चेहरे पे टाइट हो जाएगा। ये रेमेडी आप डेली भी कर सकते हो या फिर वीक में तीन बार भी कर सकते हो। मेल फीमेल दोनों इसको कर सकते हैं, ठीक है। दो मिनट तक के अच्छे से मसाज कर लीजिए। नाइट में कर सकते हो, डे में कर सकते हो, जब भी आपके पास टाइम है आप कर सकते हो। चौदह दिन तक ये रेमेडी आप करके देखिएगा, आपकी स्किन टाइट होने लगेगी, चेहरे की जो झुर्रियाँ हैं वो ख़त्म होने लगेगी, चेहरे पे जो फाइन लाइन आने लगी है आपके फेस पे वो ख़त्म होने लगेगी और आपका चेहरा जवां दिखने लगेगा और आपके चेहरे में एक टाइटपन आ जाएगा, एक कसाव आ जाएगा, आपके चेहरे में वो ग्लो वापस आ जाएगा जो आप चाहते हो। इसको आपको छोड़ना नहीं है, जब भी आपको टाइम मिले, मतलब ऐसा नहीं है कि आपने पंद्रह दिन लगाया फिर छोड़ दिया। आपका जब भी टाइम लगे, जब भी आपको ऐसा लगे कि आपकी स्किन में कुछ कमी लग रही है, कुछ मुरझायापन लग रहा है, कुछ ग्लो की कमी लग रही है, या कुछ भी नहीं, मतलब कुछ कमी लग रही है, तो आप ये रेमेडी यूज करके देख लीजिएगा। ये रेमेडी हर वक्त हर टाइम आपको अच्छा रिजल्ट देगी। अगर आप अगर आपके चेहरे पर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो भी आप महीने में एक दो बार इसको ट्राई कर सकते हो। तो ये देखिए अच्छे से, पता नहीं क्यों कलर ऊपर नीचे हो रहा, तो जैसा देख रहे हो आप, मैंने एक बार मैं भी देख लूँ, ठीक है। तो अच्छे से इसे मैंने पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है, ठीक है। अब आपको इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा टाइट हो जाता है, लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि जब ये टाइट होने लगे तो आपको बिल्कुल भी बात नहीं करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना। आपको क्या करना है, कहीं एक जगह जाके बैठ जाना है चुपचाप से, या फिर आपको लेट जाना है। ज़्यादा आंखें भी ऐसे ऐसे नहीं करनी है, ज़्यादा मुंह भी वैसे वैसे नहीं करना है, आपको सीधे से करना है, क्योंकि ये धीरे धीरे काफ़ी टाइट होने लगेगा। और फिर जब ये 10 से 15 मिनट बीत जाए और फिर आप अपना फेस वॉश कर सकते हो। कर सकते हो, क्या करना ही है, ऐसे लेके तो सो नहीं सकते हो या पूरे दिन भर ऐसे तो घूम नहीं सकते हो। तो आप उसके बाद अपना फेस वॉश नॉर्मल वाटर से क्लीन कर लीजिए। क्लीन करने के बाद चाहो तो कोई मॉइस्चराइजर आप लगा सकते हो, टोटली आपके ऊपर है, ठीक है। तो 10 मिनट बाद मैं आपसे मिलती हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो तो जैसा कि आप देख सकते हो टेन मिनट हो गए हैं और मेरा चेहरा आपको दिख रहा होगा कितना ज़्यादा टाइट हो गया है। और आपको ये जो ओपन पोर्स देख रहे होंगे ना, आप देख रहे हो वो, और आपको दिख रहा होगा चेहरा कितना ज़्यादा टाइट हो गया है और हल्का हल्का चिपचिपा है ये। तो अब मैं अपने <laughs> मेरे फिंगर में भी लगा हुआ, तब से मैं यहीं बैठी थी, ये देख रहे हैं आप। और फिंगर में जहाँ जहाँ लगा है आपको देख रहे हैं कितनी ज़्यादा साइन आ रही है। तो अब मैं इसको धो के आती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए दोस्तों, आप दे, तो देखिए आप देख सकते हो <laughs> कि मैंने अभी फेस वॉश कर लिया है और चेहरे की वाइटनेस देखिए, चेहरे की ताजगी देखिए, एक खूबसूरती देख सकते हो आप। आप किसी भी स्किन टोन के हैं वो इसको यूज कर सकते हो। ये चेहरे को गोरा बनाने के लिए नहीं है, ठीक है, चेहरे को ये खूबसूरत बनाने के लिए। आपकी कोई भी स्किन तो आप किसी भी रंग की क्यों ना हो, आप ये रेमेडी यूज करिए और फिर देखिए आपके चेहरे कितना खिल जाएगा, कितना टाइट हो जाएगा, कितना खूबसूरत लगेगा। और लोग कहेंगे तेरे चेहरे से नजर नहीं हटती, नजारे हम क्या देखें। और इसको क्लीन करने में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप जैसे अपने फेस पे वाटर डालोगे ना, नॉर्मल वाटर, वैसे ही ये वैसे ही ये क्लीन हो जाएगा। पूरा एलोवेरा जेल आपके चेहरे से निकल जाएगा, एकदम साफ हो जाएगा। कोई सोप नहीं लगाना है इसको लगाने के बाद, कोई साबुन नहीं लगाना है एक से दो घंटे तक। चाहो तो मॉइस्चराइजर लगा सकते हो, लेकिन उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और बार बार आप अपना चेहरा छुओगे मेरे जैसे। तो वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर करिएगा। डेली भी लगा सकते हो, वीक में आप तीन बार भी लगा सकते हो, ठीक है। बना के रखने की झंझट नहीं है, इसको रखो हाथ पे। बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you all.